नमस्कार, मैं हूँ Shashank Lakhera और स्क्रीन पे जो आप वीडियो देख रहे हो ये है nuclear plant पे हमले का। रिसेंटली हुआ ये कि रशिया ने जो यूरोप का सबसे बड़ा nuclear plant है, मतलब आप ये समझो कि एरिया वाइज अगर आप देखोगे तो ये बहुत ही बड़ा nuclear plant है और वर्ल्ड में जो टॉप टेन न्यूक्लियर प्लांट्स हैं उनमें से ये एक है। रिसेंटली रशिया ने जो है इसी पे शेलिंग करी है और इसके बाद खतरा ये हो गया है कि अगर Radiation लीक होता है तो उसकी वजह से करीब पचास हजार लोग जो है मारे जाएंगे। देखो, इसके पहले जो चेरनोबल प्लांट है उस पर अटैक हुआ था जिससे करीब चार हजार लोग जो है मारे गए थे। लेकिन अब अगर Radiation लीक होता है इस अटैक के बाद, इस प्लांट पे जो हमला हुआ है अगर Radiation लीक हो जाता है तो करीब चालीस से पचास हजार लोग मारे जाएंगे। और अब रशिया और यूक्रेन की वॉर की कहानी यह है कि अब कीव पे तो हमला हो ही रहा है, इसके अलावा जो खार्कोव भी शहर है उस पे भी अटैक हो रहा है। इसके अलावा जो बेसिकली ईस्टर्न पार्ट है, ईस्टर्न पार्ट जो यूक्रेन का आपको इस तरफ का देखने को मिलेगा, यहाँ पे जो है ये कब्जाने की कोशिश कर रहे हैं। रशिया जो है इस तरफ बॉम्बिंग कर रहा है और जिस nuclear plant की हम बात कर रहे हैं तो वो आपको यूक्रेन के सदर्न साइड देखने को मिलेगा, मतलब क्रीमिया के ऊपर। क्रीमिया वो पार्ट है जिसको रशिया ने 2014 में हथिया लिया था। और बेसिकली ये जो एरिया आप देख रहे हो जिसपे मैं मार्क कर रहा हूँ, ये सेपरेस्ट कंट्रोल्ड एरिया है और रशिया इनको काफी हद तक सपोर्ट भी करता था। और यहाँ के लोग भी यही चाहते थे कि हम जल्द से जल्द जो है रशिया पे मिल जाए। इस पे और इस पे आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा, Zaporizhzhia जो पावर प्लांट है उस पे आग लगी हुई है, रशिया ने जो अटैक किया था उसके बाद। तो एक्चुअली में क्या हुआ है, किस तरीके से रशिया ने अटैक किया है, रशिया किस तरीके से जो है आगे बढ़ रहा है। प्रेजेंटली रशिया जो है यूक्रेन के ईस्टर्न पार्ट पे फोकस कर रहा है, लेकिन आने वाले समय पे जो वेस्टर्न पार्ट भी है रशिया उसको भी जो है कब्जाएगा। तो काफी कुछ आपको जो इस वीडियो में जानने को मिलेगा, इस प्लांट की लोकेशन क्या है वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज थ्रू कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन पे आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा the M M academy dot in यह हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी जो है लॉगिन कर सकते हो। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप इस मैप के थ्रू काफी चीजें जो है समझ लो कि रशिया ने पहले जो है चेरनोबल जो प्लांट है उसको यहाँ पे कब्जाया, ठीक है, उस पर काफी ह्यूज बॉम्बिंग करी। उसके बाद रशिया जो है यहाँ पे कीव की तरफ बढ़ा, यहाँ पे खार्कोव जो शहर है उसकी तरफ बढ़ा और अब रशिया जो है इस तरफ यहाँ पे मूव कर रहा है। मतलब तीन तरफ से जो है यहाँ पे अटैक हो रहा है, कंटिन्यूअसली जो है यहाँ पे शेलिंग हो रही है। और Zaporizhzhia जो nuclear plant है वो आपको सदर्न यूक्रेन में देखने को मिलेगा। और अब जो रशिया की फोर्सेस है वो साउथ से नॉर्थ की तरफ जो है मूव कर रही है। मतलब इनका प्लान ये है कि ये तीन तरफ से जो है यहाँ पे कब्जा रहे हैं, चेरनोबल के ऊपर से भी यहाँ पे अटैक हो रहा है, कीव के ऊपर, इसके अलावा इस तरफ से भी यहाँ पे ये अटैक कर रहे हैं, इसके अलावा सदर्न पार्ट से भी जो है अटैक हो रहा है।
पिछले ही वीडियो में मैंने आपको बता दिया था कि रशिया ने जो है ऑर्डर पास कर दिया है कि बिल्कुल चारों तरफ से जो है हमला करो यूक्रेन के ऊपर। और अभी तो ये पहला फेज है, आने वाले समय पे रशिया बहुत ही ह्यूज बॉम्बिंग जो है करेगा यूक्रेन के ऊपर। और एक बार मैप में देख लो कि ये जो nuclear plant है उसकी एग्जैक्ट लोकेशन एक्चुअली में है कहाँ पे। तो बेसिकली हम जो है यूक्रेन पे थोड़ा जूम इन करते हैं तो ये जो है आपको यूक्रेन मिलेगा। यूक्रेन की कैपिटल है कीव। इसके अगर हम सदर्न यूक्रेन में देखते हैं तो हमको जो ज़ैपोरिज़िया nuclear plant है वो हमको देखने को मिलता है। और बेसिकली ये जो है एक नदी के पास में है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको नीपर रिवर जो है देखने को मिलेगी। इस रिवर के बिल्कुल किनारे पे आपको ज़ैपोरिज़िया जो nuclear plant है वो देखने को मिलेगा। और दुनिया के जो दस सबसे बड़े nuclear plant है उनमें से आपको ज़ैपोरिज़िया जो nuclear plant है वो देखने को मिलेगा, जो कि यूक्रेन में है। और इस प्लांट को लेके 28 फरवरी को एक न्यूज आई थी। 28 फरवरी को रशिया ने यह क्लेम किया था कि रशिया ने जब कब्जानो शुरू किया यूक्रेन को तो उन्होंने इस प्लांट को जो है कैप्चर कर लिया है। हालांकि जो एनोडोर है, जिस जगह पे ये nuclear plant है, वहां के जो मेयर हैं उन्होंने इस चीज को डिनाई कर दिया कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, रशिया ने इस nuclear plant को अभी तक नहीं कब्जाया। और अब थर्ड ऑफ मार्च को यानी कि कल रशियन फोर्सेस जो है अटैक कर रही है nuclear plant के ऊपर। देखो एक्चुअली में रशिया जो है सदर्न से नॉर्थ की तरफ बढ़ रहा है, मतलब साउथ से भी ये कीव की तरफ बढ़ रहे हैं, तो रास्ते में जो भी आ रहा है बिल्कुल ये शेलिंग कर रहे हैं, ये सरकारी बिल्डिंग को भी नहीं छोड़ रहे। इसके अलावा जो कॉलेजेस हैं उन सब पे भी आपको बहुत ही मैसिव लेवल पे बॉम्बिंग देखने को मिलेगी। इस nuclear plant में आपको छह यूनिट देखने को मिलेंगी, उनमें से एक में जो है आग लगी है। और इसके बाद यूक्रेन की ऑफिशियल स्टेटमेंट अगर आप देखोगे तो वो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि कंटिन्यूअसली रशिया जो है यहाँ पे बॉम्बिंग कर रहा है यूक्रेन की सिटीज के ऊपर। आप फोटोज देख सकते हो। इनफैक्ट स्कूल कॉलेजेस के अलावा जो रेसिडेंशियल बिल्डिंग है उन पे बहुत ही मैसिव लेवल पे बॉम्बिंग करी जा रही है। आप देख सकते हो बिल्कुल, यहाँ पे तो मुझे ये बिल्डिंग भी समझ में नहीं आ रही जिस तरीके से रशिया जो है अटैक कर रहा है। और अभी तक काफी सारे सिविलियंस जो है मारे गए हैं। और रिसेंटली ट्वीट अगर आप देखोगे यूक्रेन की सरकार की तो वो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि रशिया की जो आर्मी है वो चारों तरफ से जो है अटैक कर रही है। जो ज़ैपोरिज़िया nuclear plant है जो कि लार्जेस्ट nuclear plant है यूरोप का, वो आज के समय आग की चपेट में है, उस पे आग लग चुकी है। और देखो जब रशिया ने चेरनोबल पे अटैक किया था तो उस समय इतनी भीषण तबाही देखने को नहीं मिली थी, लेकिन अब जब इन्होंने जो ज़ैपोरिज़िया nuclear plant है उस पे अटैक किया है तो करीब दस गुना ज्यादा जो है आग लगी हुई है। मतलब रशिया का अटैक जो है दस टाइम बिगर था, दस गुना बड़ा जो है रशिया ने अब अटैक किया है। और यूक्रेन की सरकार क्लियरली इस चीज को यहाँ पे कह रही है कि रशिया को अब फायरिंग जो है यहाँ पे बंद कर देनी चाहिए और एक सिक्योरिटी जोन जो है स्टेब्लिश करना चाहिए जिससे जो nuclear plant है वो यहाँ पे सेफ रहे। देखो इसका एक रीजन भी है, मान लो अगर न्यूक्लियर Radiation फैल गया, देखो वैसे तो न्यूक्लियर Radiation फैलता नहीं है, nuclear plant को इतना हाई पावर्ड बनाया जाता है, इतनी अच्छे से उसकी बिल्डिंग्स बनाई जाती हैं कि, कि कोई भी Radiation का खतरा ना हो, लेकिन फिर भी अगर आप इस nuclear plant की लोकेशन देखोगे तो ये नदी के बिल्कुल किनारे है और अगर कुछ Radiation यहाँ पे फैलता है और वो पानी में जाके मिल जाता है तो उसके बाद भीषण तबाही जो है देखने को मिल सकती है। काफी सारे सिविलियंस जो है यहाँ पे मारे जाएंगे, यूक्रेन के काफी सारे नागरिक जो है मर सकते हैं। लेकिन अब आप यहाँ पे ये भी बोलोगे कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने कुछ तो यहाँ पे कहा होगा। देखो, जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के डायरेक्टर हैं उन्होंने यहाँ पे ये कहा है कि सेफ्टी को जो है इंश्योर करना चाहिए nuclear plant की। इसके अलावा इनके जो स्टाफ्स हैं, जो nuclear plant में स्टाफ काम कर रहे हैं, उनकी सेफ्टी को भी इंश्योर करना चाहिए। और देखो, अभी तो ये एक nuclear plant है, आगे और भी nuclear plant जो है हमको यूक्रेन में देखने को मिलेंगे। मान लो अगर किसी में भी बहुत ही बड़े लेवल का अटैक हुआ और Radiation फैल गया तो काफी सारे लोग जो है मारे जा सकते हैं। और देखो, ऐसा नहीं है कि रशिया सिर्फ यूक्रेन पे जो है बॉम्बिंग कर रहा है। रिसेंटली रशिया ने स्वीडन में भी अपने जो एयरक्राफ्ट थे उनको भेजा था। यहाँ पे आप देख सकते हो, Swedish defence minister calls Russia violation of air space unacceptable. तो रशिया ने यहाँ पे क्या किया है, रशिया के कुछ फाइटर जेट्स पहुंच गए स्वीडन। उन्होंने स्वीडन को भी यहाँ पे धमकाया कि अगर आपने भी European Union को ज्वाइन किया तो उसके बाद आपका भी यही हाल होगा जो कि यूक्रेन का हो रहा है। तो एट लास्ट पूरी जो स्टोरी है वो मैंने आपको बता दी कि अगर nuclear plant पे हमला होता है तो न्यूक्लियर Radiation फैल सकता है, जिससे करीब पचास हजार लोग जो है मारे जाएंगे। और रशिया ने वार्निंग दे दी है नॉर्वे को भी, इसके अलावा स्वीडन को भी, अ, काफी सारे देशों को जो है वार्निंग दे दी है कि आप European Union बिल्कुल भी ज्वाइन मत करना, नहीं तो फिर हमारे जेट्स जो है बॉम्बिंग करने में बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे। तो इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।